नमस्कार साथियों यह इस उपर नेपियर इसके हमने पहले स्टी काटली फिर इस तरह स्टीक लगाकर हम इसकी नर्सरी त्यार करते हैं और यह लगबग डेढ़ महिने की नर्सरी होगी त्यार हमरी अब हम इसको ट्रांस्पलांट कर रहे हैं अब इस तरह इसके पॉद्ध हम तो आम हरे ट्रांस्पलांट कर रहे हैं जमीन के अंदर गा रहा रहे हैं इस से क्या हमारे लगबाइ दो पानी की बचत हो जाती है और जमीन जो अभी वर्तमान में जो वहारी खाली नहीं थी पहले तो उसमें हमने ने यहां पर लगा दी अभी हमारे जो जमीन cracked होई तो काली होती है हमने उसको इजुताई करके और यहां से अब यहां सिटिक लगा कर वहां पर लगा देंगे जमीन के जो अब साथी बीज मंगोने चाहता है दिए गए नमबरों पर संपरा कर से